हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपना channel Ssp By Gupta Sir में। आज हम लोग देखेंगे 2024 के परीक्षा में आने वाले कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चंस जो क्लास टेंथ के होंगे। इनमें से कुछ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आज हम लोग देखेंगे। तो देर न करते हुए शुरू करते हैं हम लोग इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो 2024 में आने वाले हैं। तो पहला क्वेश्चन क्या है, कह रहा है बिंदु दो तीन एवं माइनस दो तीन के बीच की दूरी क्या होगी। ऑप्शन दिया है, ए में दिया है तीन, बी में दिया है चार, सी में दिया है रूट तीन और डी दिया है पाँच। तो देखिए क्वेश्चन क्या दिया है, दो कमा तीन और दिया माइनस दो कमा तीन के बीच की दूरी हमें निकालनी है। तो आपको बताया था, याद होगा, जब दोनों का चिन्ह सेम हो तो हम घटाते हैं, लेकिन दोनों का चिन्ह डिफरेंट हो तो क्या करते हैं, जोड़ देते हैं। तो दो माइनस में है और ये दो प्लस में है, डिफरेंट है तो दोनों को जोड़ेंगे तो दो दो कितना हो जाएगा, चार। तो चार का स्क्वायर हो जाएगा और तीन में से तीन घटेगा तो क्या बचेगा, जीरो। तो प्लस जीरो का स्क्वायर होगा, रूट में रहेगा तो क्या होगा, चार का स्क्वायर रूट में रहेगा तो यानी चार होगा आपका आंसर। कितना आएगा आंसर, होगा चार, यानी ऑप्शन बी आपका सही होगा। अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर दो। दो कह रहा है यदि द्विघात बहुपद क्यू एक्स बराबर क्यू एक्स बराबर दिया हुआ है x square minus x plus चार, x square minus x plus चार दिया है, के शून्यक अल्फा तथा बीटा है, तो हमें अल्फा तथा बीटा का मान निकालना है। ऑप्शन में दिया है, ए में दिया है माइनस एक, बी में दिया है चार, सी में दिया है एक और डी दिया है जीरो। तो देखिए अल्फा प्लस बीटा का मान हमें निकालना है। किसका मान निकालना है, अल्फा प्लस बीटा का मान। तो अल्फा प्लस बीटा का मान क्या होता है, अल्फा प्लस बीटा होता है माइनस बी बटा ए। तो यहाँ देखिए ये ए हो गया, बी के बदले में क्या है, माइनस वन है, तो माइनस, अब माइनस वन यहाँ पे रखेंगे तो माइनस वन होगा और ए का मान क्या है, एक है, यानी कि एक और एक माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस, यानी एक बटा एक, यानी कि एक आंसर आएगा। इसका आंसर कितना आया, एक आया, यानी कि ऑप्शन नंबर सी सही है। इसके बाद है क्वेश्चन नंबर तीन, दो वृत्तों के क्षेत्रफल चार अनुपात नौ के अनुपात में है, तो इनकी त्रिज्याओं का अनुपात क्या होगा। आपको बताए थे जब क्षेत्रफल का अनुपात दिया हो और त्रिज्या के अनुपात पूछे तो हम दोनों का वर्गमूल निकाल लेते हैं। क्या करते हैं, दोनों का वर्गमूल निकालेंगे। तो यहाँ पे चार अनुपात नौ दिया है, क्या दिया है, चार अनुपात नौ, हम दोनों का वर्गमूल निकालेंगे तो क्या होगा, दो अनुपात तीन होगा। यही हमारा आंसर आएगा। आंसर क्या हो जाएगा, दो अनुपात तीन होगा। ऑप्शन देखिए क्या है, बी नंबर दिया है दो अनुपात तीन, तो इसका आंसर हो जाएगा बी। क्वेश्चन नंबर चार देखिए, sec square theta minus one, ये कई बार क्वेश्चन पूछा हुआ है एग्जाम में। सेक स्क्वायर थीटा माइनस वन क्या होता है, तो टेन स्क्वायर थीटा होता है। क्या होता है, टेन स्क्वायर थीटा होता है। इसमें ऑप्शन नंबर सी आपका सही है, टेन स्क्वायर थीटा। अब क्वेश्चन नंबर पांच देखिए, पांच नंबर क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन दिया है कि एल समानांतर एम है, तो डी का मान हमें निकालना है। अब ये क्वेश्चन देखिए, ऐसे दिया हुआ समानांतर दिया है और डी का मान हमें निकालना है। ये एल है और ये क्या है, एम है, और यहाँ पे दिया है क्या, पहले दिया है तीन डी प्लस पाँच, तीन डी प्लस पचास, पचास डिग्री, और यहाँ दिया है दो डी प्लस बीस डिग्री। ठीक है, अब हमें क्या पूछा है, डी का मान पूछा है, डी का मान हमको बताना है। तो आपको बता दें, जब दो रेखा समानांतर हो, दो रेखा समानांतर हो और तिर्यक रेखा दिया हो तो उसके एक ही ओर के अंतः कोणों का योगफल होता है 180 डिग्री। कितना होता है, 180 डिग्री। ये दोनों अंतः कोण है, इनको जोड़ेंगे तो 180 आना चाहिए। तो क्या होगा, तीन डी प्लस पचास प्लस दो डी और प्लस बीस बराबर कितना, एक सौ अस्सी। तीन दो कितना हो जाएगा, पाँच डी हो जाएगा। और ये बीस अब पचास सत्तर, सत्तर इधर आएगा तो क्या हो जाएगा, एक सौ अस्सी माइनस सत्तर, यानी कि पाँच डी बराबर कितना, एक सौ दस। ये कटेगा तो डी का मान कितना आएगा, बाईस डिग्री। क्या आएगा, बाईस। अब ऑप्शन देखिए क्या दिया है, ऑप्शन ए में दिया है बाईस डिग्री, यही आपका आंसर हो जाएगा, ऑप्शन ए सही है। इसके बाद क्या रहा छह नंबर क्वेश्चन, यदि ई कोई घटना हो तब P E plus P E dash का मान क्या होगा। देखिए फॉर्मूला होता है P E plus P E dash का मान होता है एक होता है। क्या होता है, इसका मान एक होता है। यही फॉर्मूला है आपका, P E plus P E dash, यानी घटना के घटित होना की प्रायिकता प्लस घटना के नहीं घटित होने की प्रायिकता, दोनों को जब हम जोड़ते हैं यानी कुल प्रायिकताओं का योगफल कितना होता है, एक होता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, एक होगा, यानी ऑप्शन नंबर बी सही है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सात है, तीन चार तीन चार सात दो सात सात दो सात छ सात नौ छ सात नौ, इसका बहुलक क्या होगा। ऑप्शन दिया है दो तीन सात नौ। तो बहुलक क्या होता है, जो सबसे ज्यादा बार आया होता है वही बहुलक होता है। तो इसमें देखिए सात जो है सबसे ज्यादा तीन बार आया है, कितने बार आया है, तीन बार आया है सात, तो आपका बहुलक क्या हो जाएगा, सात हो जाएगा, यानी कि आंसर आपका हो जाएगा सी। क्या होगा, सी हो जाएगा। इसके बाद क्वेश्चन है आठ नंबर, जब एपी के प्रथम पद दो, यानी प्रथम पद यानी ए बराबर आपको कितना दे दिया, दो दे दिया है, और सार्व अंतर तीन है, यानी कि डी बराबर कितना है, तीन है, तब एपी के तीन पद क्या होगा। तो देखिए पहला पद तो आपका ये हो गया, और दूसरा पद अगर हम ए टू निकालेंगे तो ए वन प्लस डी होता है, यानी कि तीन में दो जोड़े तो कितना होगा, दो प्लस तीन बराबर कितना, पाँच हो जाएगा। और ए थ्री निकालेंगे तो क्या होगा, ए टू प्लस डी हो जाएगा, यानी ए टू का मान कितना, पाँच प्लस तीन बराबर कितना हो गया, आठ। यानी कि हमारा तीन पद क्या हो जाएगा, तीन पद हो जाएगा आपका दो ए वन, ए टू हो गया पाँच और ए थ्री क्या हो गया आठ हो गया, यानी कि यही हमारा आंसर आ जाएगा दो कमा पाँच कमा आठ, ऑप्शन नंबर बी सही है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर नौ, नौ नंबर दिया है sine pi by four minus cos pi by four का मान क्या होगा। देखिए sine pi by four, sine pi by four minus cos pi by four का मान पूछा है। तब जानते हैं साइन पैंतालीस का मान जितना होता है उतना ही कॉस पैंतालीस का मान भी होता है, तो दोनों में से जब सेम मान होता है घटेगा तो क्या आएगा, आपका आंसर जीरो आ जाएगा। क्या आ जाएगा, जीरो होगा, ठीक है ना। साइन पैंतालीस का मान भी एक बटा रूट दो, कॉस पैंतालीस का भी मान एक बटा रूट दो, दोनों घटेगा तो क्या आएगा, जीरो आएगा। तो ऑप्शन नंबर बी आपका सही है, जीरो होगा। अब अंतिम क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर दस, क्या कह रहा है, कोण थीटा वाले त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल क्या होगा। तो थीटा वाले त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल क्या होता है जी, थीटा बटा तीन सौ साठ पाई आर स्क्वायर, त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल होता है पाई आर स्क्वायर थीटा बटा तीन सौ साठ। इसमें ऑप्शन देखिए कौन सा दिया है, ऑप्शन नंबर आपका डी सही है, थीटा बटा तीन सौ साठ pi R square, option number D सही है, ठीक है। यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you for watching this video.